नमस्कार मित्रों, मैं Avinash Ranjan Gupta आपका अपने चैनल में हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज हम रचना भाग के अंतर्गत औपचारिक पत्र के रूप में किसी प्राचार्य महोदय को या मुख्य अध्यापक को पत्र कैसे लिखा जाता है, क्यों लिखा जाता है, उसकी भाषा कैसी होनी चाहिए, उसका प्रारूप क्या होता है, इन सभी विषयों पर चर्चा करने जा रहे हैं। अपनी श्रेष्ठ उपलब्धियों का उपलब्धियाँ अर्थात अचीवमेंट्स का उल्लेख करते हुए प्रधानाध्यापक को अपने विद्यालय में ग्यारहवीं कक्षा में विज्ञान वर्ग में प्रवेश देने के लिए आवेदन पत्र लिखिए। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपके विद्यालय की प्रमुख कोई महिला है तो ऐसी स्थिति में वे जिस पद पर अधिष्ठित हैं उसके आधार पर संबोधन का चयन किया जाएगा। और अगर आपके विद्यालय का प्रमुख कोई पुरुष है तो वे जिस पद पर अधिष्ठित होंगे उस पद के आधार पर संबोधन का चयन किया जाएगा। इस पत्र में दो रंगों का प्रयोग किया गया है, नीला और लाल। लाल रंग में वर्णित वाक्य परिवर्तनशील हैं, आप उसे अपनी सुविधा और आवश्यकता अनुसार बदल सकते हैं। नीले रंग में वर्णित वाक्य अपरिवर्तनशील है, परंतु अगर आप चाहें तो उसमें भी बदलाव कर सकते हैं। ये आपकी आवश्यकता और आपकी सुविधा पर निर्भर करता है। यहाँ हमें इस बात पर विचार कर लेना ज़रूरी है कि विज्ञान वर्ग अर्थात साइंस स्ट्रीम में एडमिशन लेने के लिए आवेदन पत्र देने की आवश्यकता क्यों महसूस की गई। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक छात्र अपने ही स्कूल से दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण करता है अर्थात पास करता है और वो उसी स्कूल में बारहवीं विज्ञान वर्ग लेकर पढ़ना चाहता है, परंतु विज्ञान वर्ग के लिए अधिकतम अंकों की आवश्यकता होती है। ऐसी स्थिति में एक छात्र जिसका मानक तय किए गए अंकों से कम अंक आए हैं और वो चाहता है कि इस पत्र के माध्यम से वो अपनी उपलब्धियों की तरफ प्रधानाचार्य का ध्यान आकर्षित करे और विज्ञान वर्ग में दाखिला पा सके। दिनांक 12 जून 2019, सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य, DAV public school, Bariatu road, Ranchi. विषय ग्यारहवीं कक्षा में विज्ञान वर्ग में प्रवेश हेतु। महोदय, सविनय निवेदन यह है कि मैं Avinash Ranjan Gupta, कक्षा दसवीं अ का छात्र, इस स्कूल में गत छः वर्षों से पढ़ रहा हूँ। गत अर्थात लास्ट सिक्स ईयर्स। मैं पिछले तीन वर्षों से नवासी प्रतिशत और उससे भी अधिक अंक प्राप्त कर रहा हूँ। इसके अतिरिक्त मैं पाठ्य सहगामी क्रियाओं या सह शैक्षिक गतिविधियाँ, जिसे अंग्रेजी में को करिकुलर एक्टिविटीज़ कहते हैं, में भी उम्दा प्रदर्शन करता रहा हूँ। पिछले वर्ष मैंने एस ओ एफ अर्थात साइंस ओलंपियाड फाउंडेशन विज्ञान और गणित ओलंपियाड परीक्षा में राज्य स्तर पर प्रथम स्थान पाकर इस विद्यालय का नाम रोशन किया है। एन सी सी और स्काउट एंड गाइड में मेरी एकाग्रता, समर्पण और समय की पाबंदी के लिए मुझे दो बार प्रशंसा पत्र भी प्राप्त हो चुका है। मैंने सत्र 2018-19 में आपके विद्यालय से दसवीं बोर्ड की परीक्षा उत्तीर्ण की है, अर्थात पास की है। इस परीक्षा में मुझे छियासी प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं। विज्ञान और गणित के विषयों में मुझे नवासी प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं। दसवीं कक्षा के अध्यापक मेरे वैज्ञानिक दृष्टिकोण की सराहना करते रहे हैं। विज्ञान के विषयों में मेरा गहरा लगाव है, विशेषकर भौतिक विज्ञान और रसायन शास्त्र में। भौतिक विज्ञान अर्थात फिजिक्स और रसायन शास्त्र अर्थात केमिस्ट्री। विद्यालय की ओर से आयोजित विज्ञान संगोष्ठी अर्थात साइंस सेमिनार और प्रदर्शनी अर्थात एग्जीबिशन में मैं हमेशा भाग लेता हूँ। इस विद्यालय में ग्यारहवीं के विज्ञान वर्ग में दाखिला लेने के लिए निर्धारित मानकों के अनुसार अर्थात स्टैंडर्ड के अनुसार पिचानवे प्रतिशत अंक होने चाहिए, जो मेरे नहीं हैं। पर मैं आपको यह विश्वास दिलाता हूँ कि अगर मैंने ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा में पिचासी प्रतिशत अंक और बारहवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा में सतासी प्रतिशत या इससे अधिक अंक नहीं प्राप्त किए तो मैं बोर्ड की परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र अर्थात एडमिट कार्ड नहीं लूँगा। ये आवेदन पत्र एक तरीके से मेरी वचनबद्धता का भी प्रमाण होगा। वचनबद्धता अर्थात अंडरटेकिंग। अतः श्रीमान से करबद्ध अनुरोध है कि मुझे अपने विद्यालय में ग्यारहवीं कक्षा में विज्ञान वर्ग में प्रवेश की अनुमति देकर कृतार्थ करें। इस महान कृपा के लिए मैं आपका सदैव आभारी रहूँगा। सधन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य Avinash Ranjan Gupta, कक्षा दसवीं अ, क्रमांक दो। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपके पास हिंदी से जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप कमेंट में लिखकर मुझे ज़रूर सूचित करें। यथासंभव मैं कोशिश करूँगा कि उस पर एक वीडियो बनाकर आप तक पहुँचाऊँ। धन्यवाद।